Hello, I welcome you all to Target Competitive. और आज का हमारा जो लेक्चर है that's about electric current या इलेक्ट्रिक करंट सिटी। तो आज का जो लेक्चर होगा वो लास्ट लेक्चर होगा रिलेटेड टू करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। तो यहाँ पे जो टॉपिक आज हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम डोमेस्टिक इलेक्ट्रिक सर्किट, यानी कि जो जनरली हमारे घर में इलेक्ट्रिक सर्किट होते हैं उनके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। जनरली अगर हम देखें प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जो मोस्ट ऑफ द वायरिंग होती है या मोस्ट ऑफ द वायरिंग की जाती है वो की जाती है पैरेलल कॉम्बिनेशन में। वो क्या की जाती है? वो की जाती है पैरेलल कॉम्बिनेशन में। तभी हमारे अपने घर में हम क्या प्रेफर करते हैं, हम प्रेफर करते हैं पैरेलल सर्किटिंग को, क्योंकि जो पैरेलल सर्किटिंग होती है इसमें कुछ एडवांटेजेस होते हैं in comparison to series circuiting. तो चलिए देखते हैं। पहला एडवांटेज, जो पैरेलल सर्किटिंग में जो भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस होते हैं लाइक टीवी हो गया, रेफ्रिजरेटर हो गया या एनीथिंग एल्स, आपका राइस कुकर हो गया, आपका बल्ब हो गया, कोई भी, कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस, वो क्या लेते हैं, वो क्या लेते हैं भाई, वो होते हैं एट सेम वोल्टेज, यानी कि उनमें जो वोल्टेज आती है वो आती है सेम। क्योंकि हमने देखा पैरेलल कॉम्बिनेशन में लास्ट लेक्चर में पैरेलल में क्या रहती है सेम वोल्टेज, और सीरीज में क्या रहती है करंट। पैरेलल में करंट डिवाइड होती है। तो अगर हम बोलें जनरली अगर हमारे मेंस में करंट वोल्टेज आ रही है 240 वोल्ट आ रही है वोल्टेज, तो अगर यहाँ पे टेलीविज़न होगा, फिर होगा यहाँ पे आ, बल्ब होगा, फिर यहाँ पे कोई और अप्लायंस होगी, तो इनमें सेम वोल्टेज आएगी। इनमें क्या आएगी, इनमें सेम या इक्वल वोल्टेज आएगी, इनमें इक्वल वोल्टेज आएगी। तो ये हो गया पहला इंपॉर्टेंट एडवांटेज। नेक्स्ट है यहाँ पे, अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन में एक अप्लायंस वर्क करना स्टॉप करे, अगर पैरेलल कॉम्बिनेशन में एक अप्लायंस वर्क करना स्टॉप करे, लाइक यहाँ पे है पैरेलल कॉम्बिनेशन, देखिए ये बल्ब्स जो यहाँ पे मैंने लिए हैं, ये लिए हैं मैंने पैरेलल कॉम्बिनेशन में। देखिए यहाँ पे एक बल्ब जो है, ये बल्ब में वायर का कनेक्शन कट हो रहा है, यहाँ पे वायर का कनेक्शन कट हो रहा है, तो ये बल्ब ग्लो नहीं करेगा, तो जो बाकी बल्ब है ना ये ग्लो कर रहे हैं, तो इनमें कोई भी इफेक्ट नहीं आएगा। तो अगर एक अप्लायंस स्टॉप करेगी वर्क करना ड्यू टू सम डिफेक्ट, जो बाकी अप्लायंस होंगे ना वो वर्क करेंगे नॉर्मली। लाइक यहाँ पे जो बाकी बल्ब है ना वो नॉर्मली चल रहे हैं, उन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये है application of parallel circuiting. Next है यहाँ पे जो पैरेलल सर्किटिंग होती है ना, यहाँ पे जो ओवरऑल रेजिस्टेंस होती है ना वो रिड्यूस होती है। वो क्या होती है भाई, वो होती है रिड्यूस, क्योंकि जो करंट फ्लो आता है ना मेन से वो आता है जनरली हाई। यहाँ पे क्या आता है, जो करंट फ्लो आता है वो आता है हाई, वो क्या आता है हाई। तो हमने पढ़ा था जो रेजिस्टेंस होती है वो होती है V upon I, यानी कि जितनी रेजिस्टेंस ज़्यादा उतनी करंट कम, जितनी करंट ज़्यादा उतनी रेजिस्टेंस कम। तो यहाँ पे ओवरऑल रेजिस्टेंस क्या होती है कम, तो करंट होगी हायर। नेक्स्ट है यहाँ पे जो पैरेलल सर्किटिंग होती है, अगर यहाँ पे आप स्विच जो होती है वो जनरली हर एक की अपनी अलग अलग होती है। अगर ये बल्ब देखोगे, यहाँ पे आपने एक स्विच रखी होगी, ये वाले बल्ब के लिए अलग, ये वाले के लिए अलग, ये वाले के लिए अलग, यानी कि अगर आप ये वाली स्विच ऑफ करोगे तो बाकी जो बल्ब है ना उन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, उन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, वो बिल्कुल नॉर्मली फंक्शन करेंगे। तो ये होगी advantage of parallel circuiting. Next हम देखेंगे यहाँ पे disadvantage of series circuiting. Like यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये होता है जनरली हमारे घरों में। अगर ये है यहाँ पे मेन स्विच, ये है मेन स्विच, ये आ रहा है बाहर से, यहाँ पे बाहर से ये आ रहा है इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी मीटर जो घरों में लगा हुआ होता है, और फिर ये है कनेक्टेड विथ मेन स्विच। तो देखिए यहाँ से कनेक्शन जा रहे हैं। देखिए ये जो यहाँ पे अप्लायंस है ना, लेट यहाँ पे है कोई, यहाँ पे है टेलीविज़न, यहाँ पे कनेक्टेड, यहाँ पे है फ्रिज, यहाँ पे है बल्ब कनेक्टेड। तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रिसिटी आ रही है ना वो आ रही है पैरेलल कॉम्बिनेशन में। वो क्या आ रही है? पैरेलल कॉम्बिनेशन में, यानी कि जो अप्लायंस यहाँ पे कनेक्टेड है वो है पैरेलल पे। यानी कि अगर यहाँ पे एक अप्लायंस स्टॉप करेगी वो करना, तो बाकी क्या करेंगे, बाकी नॉर्मली फंक्शन करेंगे। लाइक अगर आपके घर में टेलीविज़न ख़राब होता है, तो अगर टेलीविज़न ख़राब हुआ होता है तो फ्रिज तो चलता है ना भाई, बल्ब तो चलेंगे ना, हीटर तो चलेगा ना, उन पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। वो होता है भाई पैरेलल कॉम्बिनेशन, वो होता है भाई पैरेलल कॉम्बिनेशन। अब जो सीरीज कॉम्बिनेशन होता है, सीरीज कॉम्बिनेशन में काफ़ी डिसएडवांटेज होते हैं। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे जो पहला डिसएडवांटेज होता है, यहाँ पे सेम वोल्टेज नहीं मिलती है, यहाँ पे सेम वोल्टेज नहीं मिलती है। लाइक ये बल्ब्स जो हैं ये मैंने लिए हैं कहाँ पे, सीरीज कॉम्बिनेशन में। देखिए ये बल्ब के पास आ रही है, जो मेन से वोल्टेज आ रही है वो आ रही है 120 वोल्ट। तो देखिए यहाँ पे वोल्टेज जो है वो डिवाइड हो रही है, पहले बल्ब के लिए आ रही है 100 वोल्ट, नेक्स्ट के लिए आ रही है 10 वोल्ट, फिर नेक्स्ट के लिए के लिए आ रही है 10 वोल्ट। तो जो वोल्टेज है ना वो सेम नहीं आ रही है कहाँ पे, सीरीज कॉम्बिनेशन में। पहला डिफेक्ट। नेक्स्ट डिफेक्ट हो गया, अगर एक अप्लायंस स्टॉप करेगी वो करना तो जो बाकी अप्लायंस है ना वो खुद ब खुद स्टॉप करेंगे। लाइक यहाँ पे अगर यहाँ पे कनेक्शन ब्रेकअप हो गया तो ये वाला बल्ब ग्लो नहीं करेगा, तो जो बाकी सब बल्ब होंगे ये भी ग्लो नहीं करेंगे। या अगर यहाँ पे फ्रिज होगा, यहाँ पे टेलीविज़न, यहाँ पे बल्ब, यहाँ पे हीटर, यहाँ पे गीज़र, तो अगर एक कनेक्शन कट हो गया तो जितने भी बाकी कनेक्शन हैं, जितने भी बाकी अप्लायंस हैं वो वर्क नहीं करेंगे कहाँ पे, सीरीज कॉम्बिनेशन में। और जो रेजिस्टेंस होती है ना, ओवरऑल रेजिस्टेंस कहाँ पे, सीरीज कॉम्बिनेशन में, वो जनरली काफ़ी हाई होती है, क्योंकि जो पावर सप्लाई होती है ना, या हम बोलें जो करंट का सप्लाई होता है वो काफ़ी लो होता है। और नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे स्विच, मेन स्विच को ऑफ करेंगे ना तो जितने भी हमारे अप्लायंस होंगे वो एकदम स्टॉप करेंगे वर्क करना। तो अगर हम यहाँ पे ऑफ करेंगे तो ये जो यहाँ पे आपको दिख रहे हैं ना बल्ब या कुछ अप्लायंस अगर यहाँ पे हम लेंगे तो ये खुद ब खुद ऑफ हो जाएंगे। अगर हम ऑन करेंगे तो आ, ऑन द होल सब क्या होंगे, ऑन द होल सभी यहाँ पे ऑन होंगे। तो ये हो गया advantages of parallel circuiting and disadvantages of series circuiting. Next है यहाँ पे transformation of energy. Last lecture में मैंने आपको बोला था ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी। अगर ये है यहाँ पे कोई बोर्ड लगा हुआ होता है, ये है यहाँ पे वायरिंग, और यहाँ पे वायरिंग है कनेक्टेड विथ इलेक्ट्रिक आयरन, तो जो इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो होता है या इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो फ्लो करेंगे from high potential energy to low potential energy, या हम बोलेंगे वो फ्लो करेंगे from higher electric potential to lower. और मैंने बोला जब वो इंटर करेंगे ना यहाँ पे आ, कोई भी अप्लायंस को, तो उनकी जो एनर्जी होगी या इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी वो लूज होगी और वो कन्वर्ट होगी यहाँ पे हीट एनर्जी में, कहाँ पे इलेक्ट्रिक आयरन में। डिपेंड करेगा कौन सा मटेरियल आपने यहाँ पे कनेक्ट किया है या अप्लायंस। अगर यहाँ पे बल्ब होगा तो वो जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी लूज होगी तो वो बल्ब क्या करेगा, वो बल्ब वो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को कन्वर्ट करेगा इनटू लाइट एनर्जी, और फिर यहाँ से ये वायर में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो फ्लो बैक करेंगे। तो पहला यहाँ पे है इलेक्ट्रिक बल्ब। इलेक्ट्रिक बल्ब क्या करता है, ये कन्वर्ट करता है जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी होती है ना उसको कन्वर्ट करता है इनटू लाइट एनर्जी। हीटर क्या करता है, ये कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को into heat energy. Electric motor क्या करता है, ये कन्वर्ट करता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी को इनटू काइनेटिक एनर्जी। नेक्स्ट है यहाँ पे इलेक्ट्रिक पावर। इलेक्ट्रिक पावर क्या होता है, इलेक्ट्रिक पावर होता है it is electric work done per unit time. हमने पढ़ा था पावर कहाँ पे, मोशन में हमने देखा था वहाँ पे in terms of motion, in terms of motion. अगर यूँ बॉडी पे कुछ धक्का लग रहा है और बॉडी मूव कर रही है, डिस्प्लेस हो रही है, तो मैंने आपको बोला था वहाँ पे पावर की डेफिनेशन। पावर होता है भाई वर्क अपॉन टाइम, और यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा इलेक्ट्रिक वर्क अपॉन टाइम। तो P हो गया भाई W अपॉन T, या हम बोले भाई यहाँ पे it is also defined as a rate at which electric energy is consumed, क्योंकि वर्क क्या होती है, वर्क होती है एक टाइप की एनर्जी, एक टाइप की एनर्जी या एनर्जी होती है एक टाइप की वर्क, बट जो एनर्जी है वो फ्यूचर में यूज़ की जाती है। तो हम बोलेंगे भाई जो पावर होता है इट इज़ अ रेट, यानी कि टाइम, रेट जहाँ पे भी आएगी time at which electric energy is consumed, यानी कि इलेक्ट्रिक एनर्जी है वो कंज्यूम हो रही है, कितने टाइम में कंज्यूम हो रही है। और जो यूनिट ऑफ पावर होता है वो क्या होता है, वाट, और जो हायर यूनिट होता है वो क्या होता है, किलो वाट। ऑलरेडी हमने देखा है जब हमने वर्क पावर और एनर्जी का चैप्टर देखा था। नेक्स्ट है यहाँ पे relationship between power, voltage, current and resistance, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पहली रिलेशनशिप है जो पावर होता है that's equal to potential difference into electric current. अपने कॉपी पे नोट डाउन कीजिएगा, जो पावर होता है that's equal to voltage into electric current.
इनकी जो मेन होती है इनकी डिराइवेशन, यहाँ पे मैं आपको डिराइवेशन नहीं दिखाऊंगा क्योंकि हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है एंड रिजल्ट यहाँ पे। तो पहली, अ, प्रो-, पहली फॉर्मूला क्या है, वो है power is equal to potential difference into electric current. Next है जो पावर होता है वो होता है करंट का square, I square into R, I square into R. Next है यहाँ पे power is equal to V square divided by R, V square divided by R, यानी कि वोल्टेज का स्क्वायर डिवाइड बाय are या पोटेंशियल डिफरेंस का स्क्वायर डिवाइड बाय are. तो तीन फार्मूला यहाँ पे हैं, या हम बोलें relationship of power with voltage current and resistance. पहली P is equal to V I, next P is equal to I square into R, next P is equal to V square divide by R. Next है यहाँ पे इलेक्ट्रिक एनर्जी। अब इलेक्ट्रिक एनर्जी क्या होती है? इलेक्ट्रिक एनर्जी होती है भाई energy consumed by an electric appliance, like heater हो गया या बॉयलर हो गया या इलेक्ट्रिक आयरन होगी, वो अप्लायंस ने एनर्जी कंज्यूम की, या हम बोले इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी कंज्यूम की, जो लॉस्ट हो गई इलेक्ट्रिक पोटेंशियल एनर्जी, तो वो किसने कंज्यूम की? कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंस ने। तो हम बोलते हैं ये होती है energy consumed by an electric appliance, या हम बोलते हैं it is defined as a product of its power rating and the time for which it is being used. Generally जो भी अप्लायंस होते हैं वहाँ पे uh, एक तो पावर रेटिंग लगी हुई होती है, दूसरी वहाँ पे वोल्टेज रेटिंग लगी हुई है होती है। लाइक यहाँ पे मैं बोलूँगा पावर इक्वल टू हंड्रेड वाट और voltage equal to two twenty volt. ये हर एक अप्लायंस में आपको दिखेगी। अगर आपका टीवी है वहाँ पे भी आपको दिखेगी पावर और वोल्टेज रेटिंग। अगर आपका ब्लोअर है, हीटर है, वहाँ पे भी आपको दिखेगी पावर और वोल्टेज रेटिंग। तो हम बोलते हैं भाई इलेक्ट्रिक एनर्जी होती है पावर रेटिंग जो आपको दी गई है अप्लायंस पे into and the time for which it is being used. ये यानी कि पावर रेटिंग इनटू टाइम, यानी कि कितने टाइम के लिए ये अप्लायंस चल रही है, into multiply by power rating. ये हो गया भाई इलेक्ट्रिक एनर्जी। तो पावर होता है वर्क अपॉन टाइम, या हम बोले पावर होता है इलेक्ट्रिक एनर्जी अपॉन टाइम, तो इलेक्ट्रिक एनर्जी होगी भाई पावर अपॉन टाइम, वही हो गया product of power rating into time for which it is being used. तो और जो यूनिट होगा ना इलेक्ट्रिक एनर्जी का, वो क्या होगा भाई, क्योंकि पावर का यूनिट होगा वाट, टाइम का क्या होता है सेकंड, तो इलेक्ट्रिक एनर्जी का यूनिट होगा वाट इंटू सेकंड। और जो हायर यूनिट होगा वो क्या होगा, वाट बनता है किलो वाट, सेकंड बनेगा आर. तो हायर यूनिट जो होता है किलो वाट आर, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो हमारे घरों जनरली जो बिल आता है ना हमारे घर में, वो आता है on the base of kilo watt per hour या on the base of electric energy consumed, और वो इलेक्ट्रिक एनर्जी मेजर की जाती है in kilowatt hour, in kilowatt hour. और जो कास्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है वो होता है electric energy consumed, electric energy consumed in kilowatt hour, in kilowatt hour into rate of electric energy per kilowatt hour. Let आपने Twenty kilo watt hour energy consume की, लेट आपने twenty kilo watt hour energy consume की into rate of electric energy, let अगर दो रुपया होगा एक किलो वाट आवर का पर किलो वाट आवर, पर किलो वाट आवर, तो किलो वाट आवर और किलो वाट आवर गए, ट्वेंटी इंटू बनेगा फोर्टी, तो आपकी बिल आएगी फोर्टी रुपीज़, आपकी बिल आएगी फोर्टी रुपीज़। नेक्स्ट है यहाँ पे heating effect of current, heating effect of current, जो हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट होता है ये ऑब्टेन किया जाता है by transformation of electrical energy या conversion of electrical energy. Like मैंने आपको बोला अगर ये वायर है, यहाँ पे क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं from higher potential to lower potential, तो अगर यहाँ पे कोई इलेक्ट्रिक आयरन लगी है, इलेक्ट्रिक आयरन यहाँ पे लगी है, तो ये वायर में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स अपनी पोटेंशियल एनर्जी लूज करते हैं और वो पोटेंशियल एनर्जी हो जाती है convert into heat heat energy of iron. तो यही होता है भाई हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट। और हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के लिए एक इंपॉर्टेंट लॉ है, वो है जूल्स लॉ। जूल्स लॉ क्या कहता है, ये कहता है भाई जो हीट प्रोड्यूस्ड होती है ना एक कंडक्टर में, वो होती है directly proportional to square of current, यानी कि I square into resistance into time for which current is passed, यानी कि कितने टाइम के लिए करंट फ्लो कर रही है। तो H is equal to I square R T, ये है भाई जूल्स लॉ, यानी कि जो एच है, जो हीट प्रोड्यूस्ड है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू है square of current, directly proportional to है रेजिस्टेंस। तो जितनी ज़्यादा रेजिस्टेंस होगी to the to the flow of current, उतनी हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होगी, या uh, जितने टाइम के लिए ज़्यादा कोई इलेक्ट्रिक अप्लायंस वर्क करेगी उतनी ज़्यादा उसमें हीट जनरेट होगी। नेक्स्ट है यहाँ पे एप्लीकेशन ऑफ हीटिंग इफेक्ट, यहाँ हम बोलें एप्लीकेशन ऑफ जूल्स लॉ। पहली एप्लीकेशन जो हीटिंग इफेक्ट होता है ना या जूल्स लॉ, वो कहाँ पे यूटिलाइज किया जाता है, वो यूटिलाइज किया जाता है जनरली इलेक्ट्रिक हीटिंग अप्लायंस में, लाइक इलेक्ट्रिक आयरन होगी, इलेक्ट्रिक हीटर हो गया, वहाँ पे कैसे हम इलेक्ट्रिक हीट जनरेट करते हैं। लाइक आप देखते हैं निक्रोम, निक्रोम जो होती है ये होता है एक एलॉय, जो कॉइल्स होते हैं वो बने हुए होते हैं निक्रोम के, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार आया है ये। जो कॉइल्स होते हैं वो बने हुए होते हैं निक्रोम में, और निक्रोम, निक्रोम में होती है हाई रेजिस्टेंस। निक्रोम में क्या होती है भाई, हाई रेजिस्टेंस, यानी कि अगर यूँ इलेक्ट्रॉन्स फ्लो कर रहे हैं उनमें यहाँ पे रुकावट बनेगी तो इलेक्ट्रॉन्स फ्लो नहीं कर पाएंगे और यहाँ पे higher amount of heat generate होगी, यहाँ पे higher amount of heat generate होगी। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक बल्ब। जो इलेक्ट्रिक बल्ब आप देखते हैं, इलेक्ट्रिक बल्ब में ग्लोइंग या हीट प्रोड्यूसिंग वहाँ पे, या वो ग्लो करता है due to heating effect of current. और जो इलेक्ट्रिक बल्ब का जो फिलामेंट होता है ना, जो फिलामेंट बना हुआ होता है वो बना हुआ होता है टंगस्टन मटेरियल का, टंगस्टन का बना हुआ होता है कौन, फिलामेंट ऑफ इलेक्ट्रिक बल्ब। क्योंकि जो टंगस्टन होता है, टंगस्टन में होती है हायर रेजिस्टेंस, क्या होती है, हायर रेजिस्टेंस। और टंगस्टन का होता है हायर मेल्टिंग पॉइंट। और ये कि-, कितना होता है ये भी पेपर में एक बार पूछा गया है, ये होता है 3380 डिग्री सेल्सियस। नेक्स्ट है इलेक्ट्रिक फ्यूज। जो इलेक्ट्रिक फ्यूज होता है ये भी वर्क करता है on the base of heating effect of current, काफ़ी इंपॉर्टेंट। अब देखते हैं भाई फ्यूज़ क्या होता है। जो फ्यूज़ होता है जनरली ये होती है शॉर्ट लेंथ ऑफ वायर, ये होती है एक short length of wire connected in series. देखिए यहाँ पे ये जो फिगर आपको दिख रही है ना, ये, ये है फ्यूज़। देखिए कितनी शॉर्ट वायर है, ये वायर छोटी वायर जो आपको दिख रही है ना, यही होता है भाई फ्यूज़, यही होता है फ्यूज़। और ये कनेक्ट किया जाता है इन सीरीज। देखिए अगर यहाँ पे है बल्ब, यहाँ पे है बल्ब, तो यहाँ से आ रही है वोल्टेज, वोल्टेज यहाँ से आ रही है करंट, तो यहाँ पे लगा हुआ होता है फ्यूज़। देखिए ये फ्यूज़ और ये बल्ब यहाँ पे, या अगर यहाँ पे है कोई टेलीविज़न, या है कोई आ, हम बोले यहाँ है कोई फ्रिज यहाँ पे, तो जो फ्यूज़ होता है ना ये लगा हुआ होता है सीरीज़ कॉम्बिनेशन में, ये लगा हुआ होता है सीरीज़ कॉम्बिनेशन विथ टेलीविज़न, या हम बोले विथ मैनर्स, या हम बोले विथ कोई भी इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रिक अप्लायंस। क्योंकि जब यहाँ पे हायर, अब आगे हम देखेंगे क्यों लगा हुआ होता है, तो ये लगा हुआ होता है सीरीज़ में। नेक्स्ट पॉइंट है फ्यूज़ जो होता है इसमें होती है हाई रेजिस्टेंस। क्या होती है? हाई रेजिस्टेंस। और मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो जनरली लो रहता है, low melting point, low melting point. तो अब हम देखते हैं ये क्यों लगा हुआ होता है fuse. When a heavy current, जब भी हैवी करंट आएगी, जब भी हैवी करंट, यहाँ से हैवी करंट आ रही है, क्या आ रही है भाई? हैवी करंट आ रही है सर्किट में, तो जो फ्यूज़ वायर होती है ना ये हीट अप हो जाती है। देखिए जो ये फ्यूज़ वायर होगी ना यहाँ पे, ये हीट अप होगी, ये क्या होगी, एक ये जो वायर दिख रही है आपको, ये वायर, ये क्या होगी, हीट अप होगी, ये होगी हीट अप, और ये मेल्ट स्टार्ट करेगी, ये मेल्ट स्टार्ट करेगी, क्योंकि हमने देखा फ्यूज़ वायर का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है लो, तो जब ये मेल्ट स्टार्ट करेगी, अगर करंट और ज़्यादा आएगी तो ये ब्रेक डाउन करेगा, तो यहाँ पे ये टूटेगा, तो करंट जो होगी वो आगे नहीं जाएगी, और हमारा जो अप्लायंस है, हमारा टेलीविज़न है, हमारा फ्रिज है, वो डैमेज होने से बचेगा, वो डैमेज होने से बचेगा। तो फ्यूज़ का मेन काम है प्रोटेक्शन देना, फ्यूज़ का मेन काम है प्रोटेक्शन देना, तो याद रखिएगा। और जो फ्यूज़ होता है वो बना हुआ होता है जनरली टिन लेड एलॉय का, क्योंकि इसमें होती है हाई रेजिस्टेंस। और प्योर कॉपर वायर को क्यों नहीं बनाया जाता है, क्योंकि प्योर कॉपर में रेजिस्टेंस लो होती है, इसलिए टिन लेड एलॉय को यूज़ किया जाता है। काफ़ी important, tin lead alloy last year RRB के पेपर में पूछा गया था। तो चलिए अब देखते हैं यहाँ पे कुछ आए हुए क्वेश्चन, आए हुए क्वेश्चन यहाँ पे। पहला question, the resistance and melting point of a fuse wire is respectively, ये आया था स्टाफ सिलेक्शन के पेपर में। रेजिस्टेंस क्या होती है फ्यूज वायर की? हाई, और जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो होता है लो।
The filament of electric bulb is made up of silver, aluminium, nichrome, tungsten. तो जो फिलामेंट होता है एक इलेक्ट्रिक बल्ब का वो बना हुआ होता है टंगस्टन का। Next, which of the following is not the correct relation regarding the electric power. और ये क्वेश्चन आया था लास्ट ईयर के RRB के पेपर में। तो power is equal to V into I, P is equal to I R, P is equal to V square by R, P is equal to I square by R. तो जो इनकोरेक्ट है यहाँ पे वो है P is equal to I R, ये भाई रिलेशन नहीं होती है पावर की। Next, which of the following is the unit of energy. पहले ही लेक्चर में जब मैंने पहला लेक्चर पढ़ाया था वहाँ पे, अ, यूनिट्स, वहाँ पे मैंने आपको बोला था जो यूनिट्स होते हैं वो आपका पीछा कहीं नहीं छोड़ेंगे, वो हर दम आपके पीछे लगे रहेंगे। तो जो भी चैप्टर हमने पढ़ा वहाँ पे हमने यूनिट्स देखे। तो यहाँ पे पूछ रहा है एनर्जी का यूनिट, एनर्जी, एनर्जी का यूनिट हमने देखा हुआ होता है वो है जूल, और जूल हमें पता है जूल होता है न्यूटन इंटू मीटर, और तो जूल भी है, न्यूटन मीटर भी है, वाट सेकंड भी है, क्योंकि हमने देखा जो इलेक्ट्रिक एनर्जी होती है वो क्या होती है भाई, वो होती है पावर इंटू टाइम। अभी हमने देखा इलेक्ट्रिक एनर्जी होती है पावर इंटू टाइम, पावर का यूनिट हो गया वाट, टाइम का यूनिट हो गया सेकंड। तो ये तीनों क्या होंगे, ये तीनों होंगे यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक एनर्जी, या हम बोले यूनिट ऑफ एनर्जी। तो यहाँ पे ऑप्शन रहेगा ऑल। तो ये तीनों अपनी कॉपी पे नोट डाउन कीजिएगा, ये होते हैं तीनों यूनिट्स ऑफ एनर्जी। तो चलिए अपने लेक्चर को यहीं पे एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Take care, bye bye.